नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
पारा शिक्षकों को नहीं मिलेगा वेतनमान, मंत्री ने दिया बड़ा झटका। Jharkhand के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि पारा शिक्षकों को वेतनमान नहीं दिया जा सकता। उनके अनुसार पारा शिक्षकों की नियुक्ति में तकनीकी अड़चन है। इनकी नियुक्तियों में आरक्षण रोस्टर का पालन नहीं किया गया है, इसलिए वेतनमान नहीं दिया जा सकता। मंत्री ने कहा है कि अष्टमंगल कमेटी के साथ हुई बैठक के आलोक में नियमावली बनाई गई, जिसमें पारा शिक्षकों के मानदेय में 40 से 50 प्रतिशत तक की वृद्धि की गई। उसी समय तय हो गया था कि उन्हें वेतनमान नहीं दिया जा सकता। ऐसे में उनके द्वारा फिर से वेतनमान की मांग करना गलत है। उन्होंने कहा है कि पारा शिक्षक बिहार की तर्ज पर वेतनमान देने की मांग कर रहे हैं, जबकि बिहार में हुई नियुक्ति में आरक्षण रोस्टर का पालन किया गया है। मंत्री ने कहा है कि पारा शिक्षकों के मानदेय में चार प्रतिशत की वार्षिक वृद्धि देने का निर्णय लिया गया, जबकि सरकारी स्कूलों के वेतन में तीन प्रतिशत की वृद्धि हुई है। इधर मंत्री के इस बयान पर पारा शिक्षकों में रोष है। कई पारा शिक्षकों ने कहा है कि महाअधिवक्ता ने टेट उत्तीर्ण पारा शिक्षकों को वेतनमान देने की अनुशंसा की थी। मौसम विभाग का अलर्ट जारी। Jharkhand में मानसून खत्म होने के कगार पर है, लेकिन मौसम ने एक बार फिर से करवट बदल ली है। Jharkhand के कई इलाकों में भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। राज्य के कई जिलों में फिलहाल वर्षा से राहत की उम्मीद से इनकार किया गया है। Jharkhand के कई इलाकों में भारी वर्षा का अलर्ट जारी किया गया है। बता दें, अठारह जिलों में भारी वर्षा की संभावना जताई गई। वहीं 16 अक्टूबर तक मेघ गर्जन के अलर्ट के साथ साथ वज्रपात की भी संभावना जताई गई है। Jharkhand में भारी वर्षा को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। ड्यूटी से गायब रहने वाले डॉक्टर होंगे बर्खास्त। Jharkhand सरकार लगातार अनाधिकृत रूप से ड्यूटी से गायब होने वाले चिकित्सकों को बर्खास्त करने के साथ साथ निबंधन रद्द करने के निर्णय पर अड़ी हुई है। Jharkhand हेल्थ सर्विसेज एसोसिएशन निबंधन रद्द करने का विरोध भी कर रहा है। इस बीच राज्य सरकार ने तीन अन्य ऐसे चिकित्सकों की पहचान कर उन्हें बर्खास्त करने तथा नेशनल मेडिकल कमीशन तथा Jharkhand मेडिकल काउंसिल से निबंधन रद्द करने की अनुशंसा करने का निर्णय लिया है। बता दें, जिन चिकित्सकों के विरुद्ध यह कार्रवाई की जा रही है उनमें गढ़वा के पीएचसी रेहला में पदस्थापित चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर एकफल रसूल, बोकारो के चंदन कियारी स्थित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में पदस्थापित डॉक्टर रिंकू कुमारी तथा सदर अस्पताल गिरिडीह में पदस्थापित डॉक्टर फरहान शामिल हैं। पीवीयूएनएल प्लांट का निर्माण बंद, 700 मजदूरों का हो रहा शोषण। रामगढ़ जिले के पतरातू में बन रहा सुपर थर्मल पावर पीवीयूएनएल का निर्माण कार्य बीते दो दिनों से प्रभावित है। निर्माण कार्य में लगी कंपनी टेक्सल के 700 मजदूर अपने 18 सूत्री मांगों को लेकर दो दिनों से हड़ताल पर हैं। मजदूरों का कहना है कि कंपनी लगातार मजदूरों का आर्थिक, शारीरिक व मानसिक शोषण कर रही है। मजदूरों के वेतन भुगतान से लेकर पीएफ आठ के बजाय बारह घंटे तक काम लेना, ईएसआई का लाभ नहीं देना आदि मांगे शामिल हैं। इन्हीं मांगों को लेकर बीते दिनों एक मजदूर द्वारा अधिकारी से नोकाझोंकी भी की गई थी। इसके बाद कंपनी द्वारा सीआईएसएफ के सहयोग से उक्त मजदूर का गेट पास सीज कर लिया गया। इसके विरोध में मजदूरों द्वारा कार्य बहिष्कार कर दिया गया है। Jharkhand में बढ़ रहा डेंगू और स्वाइन फ्लू का मामला। कोरोना संक्रमण थमने के साथ ही मच्छर जनित रोगियों की संख्या बढ़ने जा रही है। पिछले एक माह में राजधानी रांची में आठ स्वाइन फ्लू के मरीज मिले हैं, जबकि इकतालीस डेंगू के मरीज मिले। लगातार मिल रहे मरीजों के बाद अब मोहल्लों में सैंपल जमा करने व लोगों को जागरूक किया जा रहा है। बता दें, अभी रिम्स में गढ़वा का एक स्वाइन फ्लू के मरीज मिलने की पुष्टि हुई है, जबकि रांची के ही बुड्डू में आधा दर्जन से अधिक लोग इसकी चपेट में हैं। मरीजों को रिम्स में डेंगू वार्ड में भर्ती कराया गया है, फिलहाल आइसोलेशन में रखा गया है। इसके अलावा डेंगू वार्ड में पिछले दो दिनों में छह मरीज डेंगू की समस्या से पीड़ित नए भर्ती हैं। डेंगू के सभी मरीज रांची जिला के रहने वाले हैं। सभी का इलाज गाइडलाइन के तहत किया जा रहा है। धनबाद की सृष्टि कोविड काल में 2500 भारतीयों को पहुंचाया स्वदेश। कोविड में जिस समय पूरी दुनिया में हाहाकार मचा हुआ था, ठीक उसी समय विदेश में फंसे अपने देशवासियों को भारत लाने का काम सृष्टि जीवंतिका सिंह ने बखूबी किया। बता दें, धनबाद ही नहीं पूरे देश को सृष्टि पर गर्व है। एयर इंडिया एक्सप्रेस में फास्ट ऑफिसर के तौर पर नवंबर 2016 से कार्यरत सृष्टि धनबाद की पहली गर्ल पायलट है। पॉलिटेक्निक रोड के कर्नल जेके सिंह और नीतिका सिंह की बेटी सृष्टि अब एयरक्राफ्ट कमांडर बन चुकी है। एयर इंडिया एक्सप्रेस की कमर्शियल पायलट के तौर पर सृष्टि ने कोविड संक्रमण के समय विदेशों में फंसे 2500 भारतीयों को स्वदेश लाने का काम किया था। कोरोना वायरस महामारी के मद्देनजर विदेश में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए एयर इंडिया एक्सप्रेस की कमर्शियल फ्लाइट सृष्टि ने वंदे भारत मिशन के तहत दिल्ली मुख्यालय से कुआलालंपुर के लिए उड़ान भरी थी। रेल कर्मचारियों की 12 अक्टूबर से देशव्यापी भूख हड़ताल। महंगाई भत्ते के एरियर का भुगतान, नई पेंशन स्कीम वापस लेकर पुरानी योजना लागू करने समेत रेल कर्मचारियों से जुड़ी ऐसी 16 मांगे हैं जिन्हें लंबे समय से वेटिंग लिस्ट में रखा गया है। कई चरणों की बातचीत के बाद भी उन मांगों को लेकर रेल मंत्रालय की ओर से जवाब नहीं मिला। कर्मचारियों से जुड़ी मांगे वेटिंग लिस्ट में रहने से नाराज all India railway men's federation ने 12 अक्टूबर को देशव्यापी भूख हड़ताल का ऐलान कर दिया है। फेडरेशन के ऐलान के साथ उसकी पूर्व मध्य रेल इकाई ईस्ट सेंट्रल रेलवे कर्मचारी यूनिट ने भूख हड़ताल को लेकर पूरी ताकत झोंक दी है।
असली आंख निकालने मामले में सीएम ने कहा सील होगा अस्पताल। चार दिन के बाद घाटशिला के कीताडीह निवासी बुजुर्ग गंगाधर सिंह के आंखों की जांच करने सिविल सर्जन डॉक्टर साहिर पाल के नेतृत्व में एक टीम पहुंची। उपायुक्त के निर्देश पर सोमवार को सिविल सर्जन ने घाटशिला अनुमंडल अस्पताल पहुंचकर मामले की जांच की। पीड़ित गंगाधर दर्द से इतना परेशान है कि वह सुबह सुबह ही अनुमंडल अस्पताल में लगे दिव्यांगता शिविर में पहुंच गया। बता दें, इस दौरान उनकी आंख की जांच सदर अस्पताल की नेत्र रोग विशेषज्ञ डॉक्टर किरण सग्गा एक्का ने की। इस दौरान अनुमंडल अस्पताल के medical officer doctor Shankar Tudu भी मौजूद रहे। नेत्र विशेषज्ञ ने जांच के उपरांत बताया कि बुजुर्ग की आंख नहीं है, उसके स्थान पर आर्टिफिशियल आई बॉल जो कांच की गोली जैसा दिख रहा लगाया गया है, जिसके कारण उसे दिखाई नहीं दे रहा था। उन्होंने कहा है कि यह क्यों लगाया गया, यह जांच का विषय है। जेआरडी हाउसफुल, पच्चीस हजार दर्शक फुटबॉल मैच देखने पहुंचेंगे स्टेडियम। दो साल के लंबे इंतजार के बाद जेआरडी टाटा स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में दर्शकों की वापसी हो रही है। कोरोना के कारण पिछले दो सालों से बगैर दर्शक के स्टेडियम में मैच खेले जा रहे थे। जाहिर है कि प्रशंसकों के साथ साथ खिलाड़ी भी उत्साहित हैं। जेआरडी टाटा स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में आयोजित पत्रकार सम्मेलन में जमशेदपुर एफसी के गोलकीपर टिप्पी सेहनेस ने भी माना, फुटबॉल मैच के दौरान प्रशंसक न हो तो फिर खेलने का मजा ही खत्म हो जाता है। इधर जेएफसी प्रबंधक का कहना है कि मैच के सभी टिकट बिक चुके हैं। स्टेडियम की दर्शक क्षमता पच्चीस हजार है। मानगो के रहने वाले मंसूर आलम मंगलवार शाम को टिकट खिड़की के पास कतार में लगे थे। वह जमशेदपुर एफसी का जबड़ा फैन है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगेगा 2022 का आखिरी चंद्र ग्रहण। इस साल का दूसरा व आखिरी चंद्र ग्रहण 8 नवंबर को कार्तिक पूर्णिमा के दिन लग रहा है। पहला चंद्र ग्रहण 16 मई को लग चुका है। इस साल कुल चार ग्रहण लगे हैं, जिसमें दो सूर्य ग्रहण और दो चंद्र ग्रहण हैं। बता दें, इस साल 8 नवंबर को चंद्र ग्रहण का समय दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से संध्या सात बजकर सत्ताईस मिनट तक है। जानकार बताते हैं कि सूर्य ग्रहण के ठीक पंद्रह दिन बाद चंद्र ग्रहण लगता है। धनबाद स्थित खड़ेश्वरी मंदिर के पुजारी राकेश पांडे के अनुसार इस बार दीपावली पर 15 अक्टूबर के दिन सूर्य ग्रहण लग रहा है और ठीक इसके 15 दिन बाद देव दीपावली पर चंद्र ग्रहण लग रहा है। एडमिट कार्ड में ऐश्वर्या राय का फोटो मामले में रची गई साजिश। विनोद बिहारी महतो कोयलांचल विश्वविद्यालय में पीजी की छात्रा के एडमिट कार्ड पर फिल्म अभिनेत्री ऐश्वर्या राय बच्चन की तस्वीर छपने के मामले की सोमवार को छानबीन शुरू हुई। एडमिट कार्ड संशोधित कराने छात्रा भी विश्वविद्यालय पहुंची थी, उससे पूरे मामले की जानकारी ली गई। बाद में इस साइबर कैफे संचालक को भी विश्वविद्यालय बुलाया गया, जहां से छात्रा ने अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड किया था।
बता दें, छात्रा और कैफे संचालक दोनों से पूछताछ की गई। विश्वविद्यालय प्रशासन की ओर से कहा गया है कि उनके स्तर पर कोई गड़बड़ी नहीं हुई है। एडमिट कार्ड अपलोड भी उनके स्तर पर नहीं हुआ है। विश्वविद्यालय की छवि बिगाड़ने की कोशिश की गई। छात्रा दिन भर एडमिट कार्ड में संशोधन का इंतजार करती रही। शाम चार बजे उसे भरोसा दिलाया गया कि उसके एडमिट कार्ड का संशोधन कर। एयरपोर्ट का चार्ज नहीं देने से रांची में लेट हुई टीम इंडिया का फ्लाइट। रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से सोमवार को भारत और दक्षिण अफ्रीका के क्रिकेट खिलाड़ियों को लेकर जाने वाली विशेष फ्लाइट ने डेढ़ घंटे विलंब से उड़ान भरी। दरअसल स्पाइस जेट की विशेष विमान एस जी निन्यानवे तेईस को शाम साढ़े चार बजे उड़ान भरना था। दोनों टीम के खिलाड़ी भी साढ़े तीन बजे तक रांची एयरपोर्ट पर पहुंच चुके थे, लेकिन स्पाइस जेट विमान कंपनी की ओर से पार्किंग शुल्क और ग्राउंड हैंडलिंग चार्ज नहीं देने की वजह से फ्लाइट को उड़ने की अनुमति नहीं दी गई। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.